दोस्तों नमस्कार, iTi technical course YouTube channel पे स्वागत है। दोस्तों DC Generator की रेगुलर क्लास चल रही, पूरा चैप्टर की थ्योरी जो होती है उसके क्वेश्चन निकाले गए हैं और एक कॉपी पे लिखकर आपको बताया जा रहा है क्वेश्चन का लेवल क्या होता है, क्वेश्चन कैसे बनाए जाते हैं, पूरा आपको कौन समझ में आ जाएगा। दोस्तों चैनल पे नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। और जो अभी NVS electrician plumber की वैकेंसी आई हुई है उसमें से इलेक्ट्रीशियन के भी कुछ क्वेश्चन पूछे जाएंगे, तो आप लोग ज़रूर देख लेना। वीडियो लास्ट तक देखोगे तभी आपको पता चलेगा क्वेश्चन सही लिखा गया है गलत। यदि आपको कोई प्रॉब्लम आती है तो आप ज़रूर कमेंट करना। चलिए आते हैं क्वेश्चन नंबर पे। आज के तीसरे नंबर वीडियो का फर्स्ट नंबर क्वेश्चन ये बोल रहा है, DC Generator की शाफ्ट किस धातु की बनी जाई बनाई जाती है। क्वेश्चन ये बोल रहा है DC Generator की शाफ्ट किस धातु की बनाई जाती है। जो जनरेटर होता है, जनरेटर पे एक आर्मेचर फंसाया जाता है, उसकी जो शाफ्ट होती है नर्म लोहा या माइल्ड स्टील से बनाया जाता है। हम ये भी बोल सकते हैं जो शाफ्ट बनाई जाती है जिसमें शाफ्ट ऐसी होती है जिसमें आर्मेचर फंसा लगा होता है, ये जो शाफ्ट होती है शाफ्ट नर्म लोहा या माइल्ड स्टील की बनी होती है। आगे है DC Generator पे लगी शाफ्ट का मुख्य कार्य क्या है। देख लीजिए शाफ्ट कैसा है। जो मुख्य कार्य है शाफ्ट का वो है आर्मेचर तथा कम्यूटेटर को आधार प्रदान करना। यानी जो DC Generator पे जो शाफ्ट लगाई जाती है वो आर्मेचर के लिए एक आधार, यानी आर्मेचर उसी में फंसाया जाता है, शाफ्ट में ही आधार प्रदान करता है। नेक्स्ट है DC Generator की बेयरिंग का मुख्य कार्य क्या है। यानी जो DC Generator होता है उसमें जो बेयरिंग हम लोग करते हैं, बाल बेयरिंग, रोलर बेयरिंग, दो तरह की बेयरिंग होती है। जो बेयरिंग का मेन काम है शाफ्ट को आधार प्रदान करना और शाफ्ट को घूमने के लिए स्वतंत्रता प्रदान करना। बेयरिंग जो होती है उसके द्वारा हमारा जो आर्मेचर होता है बहुत फ्री, बहुत स्लो, बहुत मुलायम घूमता है, उसमें कोई दिक्कत नहीं जाती। नेक्स्ट है कम क्षमता के जनरेटर में कौन सी बेयरिंग प्रयोग की जाती है। यानी जो कम क्षमता के जो जनरेटर होते हैं, छोटे जनरेटर, उसमें जो बेयरिंग होती है उसमें बुश बेयरिंग का यूज करते हैं। और अधिक क्षमता के जनरेटर में जो कौन सी बेयरिंग प्रयोग की जाती है उसको बाल बेयरिंग तथा रोलर बेयरिंग उसमें यूज करते हैं अधिक क्षमता के जनरेटरों पे। आगे है DC Generator के सिरों को ढकने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है। जो जनरेटर होते हैं उसके दो पॉइंट होते हैं, दोनों पॉइंट में हम लोग एंड कवर का प्रयोग करके उसको कवर कर देते हैं, पैक कर देते हैं।
नेक्स्ट है एंड कवर कितने प्रकार के होते हैं? एंड कवर जो होता है दो प्रकार के होते हैं, फ्रंट एंड कवर या रियर एंड कवर। फ्रंट में कम्यूटेटर के पास वाला कवर और दूसरा होता है जो रियर एंड कवर होता है वो होता है कम्यूटेटर के विपरीत वाला कवर होता है। आगे है DC Generator को ठंडा करने के लिए शाफ्ट पर लगा होता है फैन। जो जनरेटर होता है उसको कूलिंग करने के लिए, ठंडा करने के लिए फैन का यूज करते हैं। नेक्स्ट है DC Generator का टर्मिनल बॉक्स किसका बना होता है? बेकेलाइट सीट का। दोस्तों जहाँ पे कनेक्शन का पॉइंट होता है DC Generator पे उसको हम लोग टर्मिनल बॉक्स बोलते हैं। वो जो टर्मिनल बॉक्स होता है वो बेकेलाइट सीट का बना होता है। नेक्स्ट है DC Generator का आउटपुट होता है डीसी, यानी जो DC Generator में जो आउटपुट सप्लाई निकलती है वो होती है डीसी सप्लाई होती है। अगला है DC Generator का आउटपुट होता है, जो डीसी जो जनरेटर होता है वो तो एसी सप्लाई बनाता है, यानी अल्टरनेटिंग करंट ईएमएफ उत्पन्न होती है। अब आपको आउटपुट कैसे लेना है आपके विधि पर निर्भर करता है कि आपको आउटपुट लेने की विधि क्या है। हमें एसी आउटपुट लेना है तो कुछ मत करो, यदि डीसी लेना है तो उसमें कम्यूटेटर लगा दो आर्मेचर के आगे, तो ऑलरेडी आपको कन्वर्ट करके कम्यूटेटर का फंक्शन है एसी को डीसी में परिवर्तित करना और हमें डीसी आउटपुट में मिलने लगेगी। आगे है DC Generator में आउटपुट किस प्रकार से होता है। पहले तो हमारे आर्मेचर पे ईएमएफ प्रोड्यूस होगी, यानी आर्मेचर में ईएमएफ उत्पन्न होगी। फिर उस ईएमएफ को हम कम्यूटेटर पे लाते हैं तो कम्यूटेटर क्या करता है, एसी को डीसी में परिवर्तित करता है। फिर कम्यूट जो डीसी परिवर्तित हो जाती है तो कम्यूटेटर पर ही लगा कार्बन ब्रुश, कार्बन ब्रुश जो होता है तो जो डीसी परिवर्तित हो गई यानी ईएमएफ जो होता है उसको बाहर लाता है, बाहर पिगटेल, पिगटेल यानी जो कार्बन ब्रुश में जो वायर लगा होता है, कनेक्शन लीड होती है, उसी को पिगटेल बोलते हैं। उस पिगटेल के माध्यम से हमारा सप्लाई टर्मिनल बॉक्स पे आ जाती है। फिर हम लोग टर्मिनल बॉक्स से आउटपुट निकाल लेते हैं। तो ये विधि होती है आउटपुट बाहर निकालने की विधि। आर्मेचर पे ईएमएफ उत्पन्न हुआ, उस ईएमएफ के जो होती है एसी उत्पन्न होती है, उसको हम लोग कन्वर्ट करने के लिए कम्यूटेटर का यूज करते हैं। कम्यूटेटर से हम लोग डीसी को कन्वर्ट करते हैं, एसी को डीसी में कन्वर्ट करते हैं कम्यूटेटर में। जो कम्यूटेटर से हम लोग सिर्फ कार्बन ब्रुश में लाते हैं सीधे, वो कार्बन ब्रुश में वायर लगा होता है जिसको हम पिगटेल बोलते हैं। उस पिगटेल के माध्यम से टर्मिनल बॉक्स में सप्लाई आ जाती है। फिर इसके बाद आउटपुट में हमारे कलेक्ट हो जाता है मोटर, जनरेटर, पंखा, कूलर, एसी, सब कुछ चलाइत।
आगे क्वेश्चन है नोट, नोट्स ये बोल रहा है जनरेटर या अल्टरनेटर में घूमने वाले भाग रोटर कहलाता है तथा स्थिर रहने वाला भाग स्टेटर कहलाता है। रोटर कहलाता है घूमने वाला भाग और स्थिर रहने वाला भाग स्टेटर कहलाता है। नेक्स्ट है DC Generator का बेंड प्लेट किसका बना होता है? कास्ट आयरन व कास्ट स्टील का। जो जनरेटर होता है DC Generator का बेंड प्लेट कास्ट आयरन या कास्ट स्टील का बना होता है। नेक्स्ट कह रहा है DC Generator को फाउंडेशन पर किसके द्वारा कसा जाता है? फाउंडेशन बेंड प्लेट को नट बोल्टों द्वारा। फाउंडेशन कहे तो जो DC Generator में रखा जाता है उसको हम लोग नट बोल्ट के द्वारा कसे रहते हैं। अगला क्वेश्चन है, अब आते हैं जो DC Generator में ईएमएफ उत्पन्न होती है उस ईएमएफ की घूमने की दिशा ज्ञात करने के लिए हम लोग फ्लेमिंग के नियम यूज करते हैं। कुछ फ्लेमिंग वैज्ञानिक थे, उन्होंने नियम बताया था कि जो आपके जनरेटर के ईएम आर्मेचर पे ईएमएफ उत्पन्न होती है उस ईएमएफ की दिशा यदि आपको ज्ञात करना है तो आप ने एक काम करो, फ्लेमिंग के नियम अपनाओ और उस फ्लेमिंग के नियम के अनुसार आप ईएमएफ की घूमने की दिशा पता लगा सकते हो। हमारी जो ईएमएफ होती है तो राइट हैंड क्लॉक या एंटी क्लॉक घूम रही है, उत्पन्न हो रही, कैसे उत्पन्न हो रही है आपको पता लगाने के लिए दो नियम थे। पहला नियम है दायां हस्त नियम यानी राइट हैंड रूल, दूसरा नियम है बायां हस्त नियम यानी लेफ्ट हैंड रूल। दो नियम। अब आते हैं हम आपको बता देते हैं राइट हैंड कुछ। DC Generator के आर्मेचर में पैदा होने वाला ईएमएफ की दिशा किससे ज्ञात की जाती है? यानी हमारा यदि DC Generator है उसमें जो आर्मेचर में पैदा होने वाले ईएमएफ की दिशा कि जो हम आपको यही बता रहे हैं कि ईएमएफ की दिशा ज्ञात करने के लिए हमें फ्लेमिंग का दायां हस्त नियम को ही अपनाना पड़ा था। फिर ये भी बोल रहा है कि यदि फ्लेमिंग का दायां हस्त नियम किस पर लागू होता है? DC Generator पर। हम ये भी बोलेंगे कि फ्लेमिंग का बायां हस्त नियम किस पर लागू होता है? डीसी मोटर पर। यानी जो राइट हैंड रूल होता है वो होता है जनरेटर पर लागू होता है, जो लेफ्ट हैंड होता है वो होता है मोटर पर लागू होता है।
अब फ्लेमिंग का दायां हस्त नियम की थोड़ी परिभाषा पढ़ लेते हैं। फ्लेमिंग के दायां हस्त, फ्लेमिंग वैज्ञानिक थे, उन्होंने ये बताया कि फ्लेमिंग फ्लेमिंग के दाएं हस्त नियम के अनुसार दाएं हाथ के प्रथम दो उंगलियां, प्रथम दो उंगलियां को समकोण पर, ये देखिए राइट एंगल पर आ रहा है, समकोण पर, समकोण पर रखते हुए इस प्रकार फैलाया जाए कि अंगूठा चालक के घुमाव की दिशा का, जो अंगूठा और चालक के घुमाव की दिशा तथा प्रथम उंगली चुंबकीय बल रेखा की दिशा, चुंबकीय बल रेखा की दिशा और चालक के घुमाव की दिशा, तो दूसरी उंगली प्रेरित ईएमएफ की दिशा को दर्शाती है। यानी हम यही कह सकते हैं, आप दाएं हाथ के ऐसे फैलाओ, अंगूठा और फर्स्ट उंगली दोनों समकोण पर राइट एंगल करें तो आपकी जो मिडिल फिंगर है वो आपकी ईएमएफ की दिशा ही बताएगी कि आपके ईएमएफ कैसे प्रोड्यूस हो रहा है, राइट एंड है या एंटी क्लॉकवाइज है। अब यही बताएगा कि अंगूठा जो होता है, अंगूठा चालक के घुमाव की दिशा बताता है। पहली उंगली यही होती है चुंबकीय बल रेखा, जो हमारा मैग्नेटिक फ्लक्स था उसको बताएगा। थर्ड नंबर यही बताएगा कि हमारा उत्पन्न ईएमएफ जो कैसा उत्पन्न हो रहा है। आते हैं आगे, आगे यही है जनरेटर का आउटपुट निर्भर करता है आउटपुट लेने की विधि के आधार पर, हमें आउटपुट कैसे लेना है। सेकंड नंबर ये बता रहा है जनरेटर की आउटपुट विधि कितने प्रकार की होती है, दो प्रकार की, एक स्लिप रिंग विधि, एक होता है कम्यूटेटर व स्लिप्ड विधि। कम्यूटेटर विधि, स्लिप्ड विधि दोनों होती है डीसी आउटपुट लेने की विधि। जो स्लिप रिंग होती है, स्लिप रिंग यदि हम लगा देंगे तो हमें एसी आउटपुट में मिलेगा। नेक्स्ट आते हैं, बोल रहा है कि स्लिप रिंग द्वारा आउटपुट प्राप्त किया जाता है एसी को, सबको मालूम होगा, और स्लिप्ड रिंग व कम्यूटेटर द्वारा आउटपुट प्राप्त किया जाता है डीसी को। स्लिप रिंग एक कॉपर की प्लेटें होती हैं जिनके माध्यम से हम लोग एसी आउटपुट में निकालते हैं, और कम्यूटेटर और स्लिप्ड रिंग, स्लिप्ड रिंग और कम्यूटेटर के माध्यम से हम लोग डीसी आउटपुट में निकालते हैं। नोट्स ये कह रहा है कि अनेक खंडों में विभक्त स्लिप्ड रिंग के ही कम्यूटेटर या दिक् परिवर्तक होते हैं। नेक्स्ट कह रहा है DC Generator का विद्युत वाहक बल समीकरण। अब आ जाते हैं समीकरण देख लेते हैं। ये आपको ईजी, ईजी यानी जनरेटेड ईएमएफ ये बता रहा है, फाई यानी फ्लक्स, जेड यानी चालक की संख्या, यानी यानी नंबर ऑफ स्पीड, पी यानी पोल।
ये चालक की संख्या ये कांस्टेंट होता है, यही होता है। ए ये होता है प्रेरित ईएमएफ, फाई होता है प्रेरित चुंबकीय फ्लक्स, जेड होता है चालक की संख्या, एन होता है आर्मेचर की घूर्णन गति, पी होता है पोलो की संख्या, एक होता है आर्मेचर बाइंडिंग या समानांतर पथों की संख्या कि पैरेलल पथ कितने थे ये बताता है। यही होता है ईएमएफ सूत्र। आप ये ईएमएफ फार्मूला देख लेना। आगे आते हैं, लिखा है नोट, वेव बाउंड आर्मेचर के लिए ए बराबर दो होता है, वेव के लिए, लैप के लिए, लैप बाउंड आर्मेचर के लिए ए बराबर पी होता है। एक वेव बाउंड होता है, एक लैप बाउंड, दो तरफ की बाइंडिंग होती है। जो लैप बाउंड के लिए होता है जितने आर्मेचर चालक की संख्या होगी उतने ही पोल की संख्या होती है, और वेव बाउंड में आर्मेचर की चालक कितनी भी हो मगर पोल की संख्या सिर्फ दो ही होती है। यहाँ पे आपको न्यूमेरिकल भी दिख रहा है, आठ पोल की मशीन है, आठ सौ चालक हैं, पंद्रह मिली वेबर फ्लक्स है, घूर्णन गति पाँच सौ आर पी एम है। तो ई एम एफ आपको फाइंड करना है। ई एम एफ निकालने के लिए आपको वही फार्मूला लगाना पड़ेगा, ई जी बराबर पी फाई जेड एन बटे एक सौ साठ। ये आप इस फार्मूले से आसानी से ये सॉल्व कर सकते हो। तो ये आपको हम न्यूमेरिकल नहीं करा पाएंगे, न्यूमेरिकल आप खुद करो और आगे बढ़ो। अब आते हैं, ये भी numerical, web bound lap bound दो तरह के हैं। अब आते हैं आर्मेचर बाइंडिंग के प्रकार। आर्मेचर बाइंडिंग के प्रकार में हम आपको ये बताएंगे कि आर्मेचर बाइंडिंग की जो कितने प्रकार की होती है। आर्मेचर बाइंडिंग मुख्यतः दो प्रकार की होती है, एक होती है लैप बाइंडिंग, एक होती है वेब बाइंडिंग। गोल घुमावदार, लहरदार, दो प्रकार की होती है, लैप वेब। आगे लैप वेब भी देखने को मिल जाएगा। लैप बाइंडिंग, लपेटन, लैप, दोनों को डिफरेंस देख लो। पहले lap binding, web binding, difference ये बोला है लैप बाइंडिंग वेब बाइंडिंग, कम वोल्टेज उच्च वोल्टेज, उच्च धारा निम्न धारा, समानांतर पथों की संख्या ए बराबर पी और समानांतर पथों की संख्या पी इन दो। अब मैं समझा देता हूँ आपको लैप बाउंड और वेब बाउंड। लैप बाउंड में जो होता है तो लो वोल्टेज होता है, वेब बाउंड में लो करंट होता है, और लैप बाउंड में उच्च धारा, वेब बाउंड में उच्च voltage. Lap bound low voltage high current के लिए होती है, वेब बाउंड जो होती है उच्च वोल्टेज निम्न करंट के लिए होती है। लैप में मैं बताया था पोल की संख्या और आर्मेचर समानांतर पथ की संख्या बराबर होती है, और वेब बाउंड में समानांतर पथ की संख्या सिर्फ दो होगी, आर्मेचर पथ की संख्या कितनी भी हो।
अब नेक्स्ट आते हैं, लैप बाउंड बाइंडिंग में कार्बन ब्रशों की संख्या पोल की संख्या के बराबर होती है। क्यों? क्योंकि ए बराबर पी होता है। आर्मेचर चालक की संख्या जितनी होगी उतनी पोल की संख्या होगी, इसलिए कार्बन ब्रश की संख्या भी बराबर होती है। आगे बोल रहा है वेब बाउंड बाइंडिंग में कार्बन ब्रश की संख्या सिर्फ दो होती है वेब बाउंड में। नेक्स्ट है सिंप्लेक्स। आर्मेचर स्लॉट की संख्या कम्यूटेटर सेगमेंट की संख्या के बराबर होती है। सिंप्लेक्स एक बाइंडिंग होती है। सिंप्लेक्स बाइंडिंग में आर्मेचर स्लॉट की संख्या और कम्यूटेटर सेगमेंट की संख्या सिंप्लेक्स में बराबर होती है। और जो डुप्लेक्स होती है उसमें जो होता है आर्मेचर स्लॉट की संख्या कम्यूटेटर सेगमेंट की संख्या से दुगुनी होती है। डुप्लेक्स में आर्मेचर स्लॉट की संख्या दुगुनी होती है कम्यूटेटर सेगमेंट की संख्या की अपेक्षा। ये आपको दिख रही ट्रिप्लेक्स बाइंडिंग। सिंप्लेक्स होती है, डुप्लेक्स होती है, ये है ट्रिप्लेक्स। ट्रिप्लेक्स है कि आर्मेचर स्लॉट की संख्या कम्यूटेटर सेगमेंट की संख्या से तीन गुनी होती है। ये बाइंडिंग का आप डायग्राम देख लीजिए, ये पूरी बाइंडिंग का डायग्राम है। अब आते हैं क्लासिफिकेशन ऑफ जनरेटर, वो अगले वीडियो में हम बताएंगे। इस वीडियो में यहीं तक रहेगा। अगले वीडियो में आपको क्लासिफिकेशन ऑफ जनरेटर मिलेगा।